संदेश वाहक साधनों के द्वारा प्रजा को अपिल की कि नगर परिशद नगर पाली का तो ठक गए लेकिन हमारा राज बल भी उस परमात्मा के बल के आगे छोटा है तुच्च है नन्ना है अब हम परम राज्य की सत्ता पाएंगे नगर पाली का राज्य सत्ता का दर्वाजा खट-खटाती है राज्य सत्ता केंद्र का दर्वाजा खट-खटा है लेकिन यहां केंद्र की भी दाल नहीं कलेगी हम असली केंद्र का दर्वाजा खट-खटाना चाहते हैं जैराम जी की बेबी होंगे और नगरपाली काखे लोग भी होंगे वरिष्ट अधिकारियों को भी अनिवारे आना होगा हम असली सरकार को प्रात्ना करने के लिए फलानितारिक दर्या किनारे चार बजे एकत्रित होंगे महराज आयोजन के अनुसार भगवान की अभिशेक से पूजा शिरू हो गए कहीं किरतन मनलियों ने किरतन चालू किया कहीं शोडशो उपचार से भगवान नारायन की पूजा होई तो कहीं वरुन देवताजी के लिए प्रसंता के लिए कुछ प्रयोग किये गए तो कहीं इंद्र देवता को प्रसंत करने के लिए यग यग आदी किये गए ऐसा करते करते साम के तीन बजे हैं आकाश में एक भी बादल नहीं क्या पिएंगे कैसे जीएंगे ये सवाल था राजगोपालाचारी के सामने ये एत्यासिक बात है राजगोपालाचारी सीएम थे मदराज के समसत से पूछ के देखो जैराम जी की साड़े तीन बजे कारेक्रम सब संपन हुआ विद्वान ब्रामन यग्य करके पुरुनाहुतियों का नारहिल अरपन कर दिये किर्तन वालों ने किर्तन किया हाकोर जी को भोग लगा दिया जब वालों ने जब किया पाठ वालों ने पाठ किया स्तोत्र वालों ने स्तोत्र किये साब को जो जो संपा गया था उन्होंने अपना कारेक्रम संपन्न किया अब आखरी विदाय का थोड़ा सा प्राथना सहीत संबोधन राजगुपालाचार्य कर रहे हैं उस दर्या के किनारे खुले आऊ हम लोगोंने सुबह से लेकर वरुन देवता को भगवान नारायन को और भगवान इंद्रदेव को अपनी अरजी दे दिये अपना प्राथना पत्र दिया है मनुष्य की अपनी सीमा है और भगवान की शक्ती असिम है और मनुष्य का मन भगवान की असिम शक्ती से फुरफुराता है हम लोगों का भाव शुद्ध और प्राथना सचे रदे से होगी तो भगवान जरूर कृपा करेंगे अभी तो चाहे कोई एक बादल भी नहीं देखता है लेकिन उसके हाथ की तो ऐसी कारिगिरी है कि वो कर्तुम शक्यम, अकर्तुम शक्यम, अन्यथा कर्तुम शक्यम है इसलिए कोई उमिद मत मिटाना, शद्धा मत हटाना आप अपने अपने घर जाईएगा मैं तो भगवान को और आपको फिर-फिर से इपरातना करता हूँ कि आप भी परातना करे भगवान को और भगवान हम पर करुणा करे हे वरू देव, अब हमारे बश की बात नहीं है इंद्र देव, आप मेगो को भेजने की करपा करिए हे आदी नारैन प्राणी मात्र के रदय में तुम हो हमारे कोई भूल पाप अपराध हो गए हो तुम मुंगे गायों को और पशों को देख कर भी आप बरसने की करपा करो और निर्दोश लोकों पर आप करुणा करके हे करुणा वरुणा ले आप अपने उदार रदय से उदार नीती से हम इन अनाथों की मांग को स्विकार करने की करपा करना गदगदवाने से भरे कंठ से आँखों में आशु है कंठ में गदगदता है रदय भरा है बगवद भक्ती से वह सी एम वहच मुख्य मंत्री मदरास का प्रातना करते करते मानो भाव भी भुर हो गया जनता का भाव भी उसने प्राप्त कर लिया एक आजशन उनका रदय शांत रहा होगा अनहद सुनो बडभागिया में उनकी वृति पहुँची होगी प्रातना करके वे अपने अपन घर गए भुजन बनाया पाया शाम को देखते कोई बादल बादल नहीं संध्या हो गई तारे टिम टिम आते हैं और तारों की टिम टिम हाट कहीं कहीं नहीं दिखती है थोड़े थोड़े बादल एकत्रित हुए लोक सो गए हैं ठीक रात को दो बजे मदरास में ऐसी जोरो की बारिश पड़ी महराज क्या कहना जो पूरे बारिश में रेड स्टॉन लेक भरता था वो रात्री को दो बचे से लेकर छे बजे सुबा तक बारिश ऐसी पड़ी रेड स्टॉन लेक तो भर गया लेकिन चलका ऐसा चलका और बारिश ने चाहूं तरब से ऐसी कृपा की कर दी कि मदरास की सडकों पर नावें चलानी पड़ी ऐसी नोबत आ गई जब वो देता है तो छप पर फाड़ के देता है तुम्हारा मन एक कल्प व्रक्ष है विश को अमृत बनाने की शक्ति तुम्हारे मन में है और अमृत को विश बनाने की शक्ति तुम्हारे मन में है कल मैंने परदेश के विज्ञानियों को के प्रयोग का एक द्रश्टान तापो दिया था इसलिए आप क्रपा करके अपने मन को दुष शंगती, दुष करम अथ्वा हीन विचारों से अपने मन को गंदा मत करिये हजार हजार गलतियां हो गई फिर भी भगवान की शरण लेकर दुबारा गलती न करूंगा और भगवन नाम का सहरा लोगे तो आपका मन निर्दोष होने लगेगा योगियों का कहना है कि मन जब अनहद नाद अनहद केंद्र में आता है तो उसको अपसराव आदी उस पर मोहित होने लगती है वो त्रिकाल दर्शी होने लगता है दूर दर्शन, दूर श्रवन और आकाश गमन आदी की अंतवा हक सरीर के द्वारा उसकी सिध्धी पार लेता है उसे भूचरी सिध्धी प्राप्त होती है और वह योगी ब्रह्मा विश्नु महेश जिस आत्म परमात्मा में रमन करते हैं उस आत्म सुक्ष में वह योगी त्रिलोकी में बिचरन करता हुआ भी अपने आत्मा में बिचरन करता है इस योग को ग्यानेश्वर महराज ने ग्यानेश्वर गीता के छठ्थे अध्याय में बड़ा सुन्दर धंग से वरनन किया है कि ऐसा योगी देवों का देव होता है योगी जिस धर्ती पर जहां कदम रखता है धर्ती पूझने योगे हो जाती है योग वसिष्ट महरामायन में भगवान राम के गुरुने का है हे राम जी इक्षवाकू राजा ने जब मनु महराज का आवहन किया तो मनु महराज ने उपदेश देते हुए कहा कि राजन तु नित्य अंतर मुख हो और फिर तु जिस इंट पर पैर रखेगा वो इंट पवित्र हो जाएगी जिस वस्तु को छुएगा वो वस्तु प्रसाद बन जाएगी और जिस पुरुष के तरफ तेरी दरश्टी पड़ेगी वो भी पाप मुख्त हो जाएगा परमात्म का ध्यान ऐसा महान है भगवान शिव ने वसिष्ट को कहा कि तेरा निमेश इस अंतरयामी आत्म देव का ध्यान करने से बाज पे यग्य का फल होता है सत्रा निमेश उस परमेश्वर अंतरयामी इश्वर में गोता मारने से राजसु यग्य का फल होता है एक महुरत अत्वा एक पहर उस परब्रम परमात्मा के ध्यान में रमन करने से अश्वमेग यग्य करने का फल होता है हे मुनि शार्दुल हे निश्पाप मुनि जिन सादू संतों का दर्षन करने से संसारी लोग निश्पाप होते हैं, जिन संत महत्माओं का दर्षन करने से संसारी लोग पवित्र होते हैं, ऐसे संत भी उस परमेश्वर के ध्यान से ही पावन होते हैं और पावन करने का सामर्थ लाते हैं नानक जी ने कहा अनहद सुनो बढ़ भागियां सकल मनोरत पूरे तो और योग करने पड़ते इस योग के लिए करना नहीं पड़ता है थोड़ा ही किसी महापुरुष का संप्रेक्षन शक्ती का धक्का लग जाए प्रसाद मिल जाए तो फिर मन को जरा स्वाद आता है अपन पीता है और लवर लवरियों को कितना भी समझाओ फिर भी रजिस्टर मेरेज कर लेते हैं ऐसे वो तुम्हारा मन रजिस्टर का बाप का बाप परमात्मा के साथ मेरेज कर लेता है स्वाद आ जाए भी या बस मन को अगर परमात्म सुप का स्वाद आ जाए तो जैसे लवर लवरिया, कुल, रीत, रिवाज सब को छोड़ कर भी धराग धुम जंप मार देते हैं फिर चाहे कुछ भी हो